हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आज हम जीरो नंबर Kanhaji के लिए Jumpsuit लेके आए हैं, जो कि देखने में बहुत सुंदर है, बनाना उतना ही आसान है। आप इसको किसी भी कलर में बना के तैयार कर सकते हैं और काफ़ी जल्दी ये बन के तैयार हो जाता है। देखिए, देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है। और फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आप वीडियो तो लाइक करते हो पर सब्सक्राइब बटन दबाना भूल जाते हो। सब्सक्राइब बटन दबा के हमें सपोर्ट करिए। हम आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लेके आते हैं Kanhaji की ड्रेसेस की और काफ़ी आसान तरीके से बताने की कोशिश करते हैं ताकि आप लोग भी अपने Kanhaji के लिए अपने हाथों से ड्रेस बना के उनको पहना सकें। और वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करेगा और अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर करेगा वीडियो को। चलिए ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। हुक नंबर है हमारा one point six zero M M. Loop बनाएंगे। अब हमें देखिए इलेवन चैन लेनी है। धागा पिक करेंगे और नीचे वाले लूप में से निकालेंगे तो इस तरह से हमारी चैन बन जाएगी। एक चैन बन चुकी है। ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ग्यारह चैन बना ली। अब ग्यारहवीं चैन पे देखिए हम थंब रख लेंगे इस तरह से और थ्री चैन और लेंगे, वन टू थ्री। अब जो हमने ये थ्री चैन लिया उसको हम स्किप करेंगे, छोड़ देंगे और ग्यारहवीं चैन पे हमने जो थंब रखा हुआ है वहाँ से थंब हटाएंगे और हुक डालेंगे उस चैन के अंदर और डबल क्रोशिया बना देंगे। देखिए तीन लूप है, तीन में से दो करेंगे, दो में से एक करना है तो ये हमारा डबल क्रोशिया बन गया। और जो हमने तीन चैन एक्स्ट्रा ली थी और स्किप करी थी उसको एक डबल क्रोशिया काउंट करना है, तो दो हो गए। अब नेक्स्ट वाली चैन के अंदर से डबल क्रोशिया बनाएंगे। तीन लूप है, तीन में से दो करेंगे, दो में से एक करना है, इस तरह से डबल क्रोशिया बनाने हैं। नेक्स्ट चैन के अंदर से डबल क्रोशिया बनाएंगे और सभी चैन के अंदर से हमें एक एक डबल क्रोशिया बनाना है। तो ये हमारे बारह डबल क्रोशिया बनेंगे। ग्यारह हमने चैन ली थी और तीन चैन जो एक्स्ट्रा ली थी उसको हमें एक डबल क्रोशिया काउंट करना है। तो फर्स्ट रो में हमारे पास बारह डबल क्रोशिया बन के तैयार हो जाएंगे। फर्स्ट रो कंप्लीट हो गया है। थ्री चैन लेनी है, वन टू थ्री, ये हमारा एक डबल क्रोशिया काउंट होगा। वर्क को टर्न कर लेंगे और जो इसके नीचे चैन बनी हुई है वो हमारी पहली चैन है, उसके अंदर से हम एक बार और बनाएंगे। देखिए जो हमने तीन चैन ली थी उसको एक डबल क्रोशिया काउंट करना है और एक हमने बनाया वो हो गया, दो हो गए पहली चैन के अंदर से। अब जो हमारी दूसरी चैन है उसके अंदर से फिर से हमें दो बार डबल क्रोशिया बनाने, एक, ये दो। सेकंड रो में हमें सभी चैन के अंदर से दो दो डबल क्रोशिया बनाने हैं, तो बारह के ऊपर बारह डबल क्रोशिया हमारे बढ़ जाएंगे, तो ये ट्वेंटी फोर, चौबीस डबल क्रोशिया हमारे बन जाएंगे। चलिए राउंड कंप्लीट कर लेंगे। सेकंड रो कंप्लीट हो गया है। थ्री चैन लेनी है, ये हमारा एक डबल क्रोशिया काउंट होगा।
दूसरी चैन के अंदर से एक बार बनाएंगे, तीसरी चैन के अंदर से एक बार बनाना है और चौथी चैन में आके हमें दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक सेम जगह पे एक और बना देंगे तो ये दो हो जाएंगे। तीन चैन के अंदर से एक बार बनाना है। देखिए एक बार बनाया, दूसरी चैन के अंदर से एक बार बनाया, तीसरी चैन के अंदर से एक बार बनाएंगे और चौथी चैन में आके हमें दो डबल क्रोशिया बनाने हैं एक साथ, एक और इसी के नीचे हमें एक और बनाना है तो ये दो हो जाएंगे। चलिए राउंड कंप्लीट कर लेंगे। थर्ड रो कंप्लीट हो गया है और थर्ड रो में हमारे पास थर्टी डबल क्रोशिया बने हैं, तीस। अब हमें चोली की बाजू निकालनी है, बैक साइड निकालनी है और फ्रंट निकालना है। इसलिए देखिए हम तीस को किस तरह से बांटेंगे। हाँ मैं देखिए मैं आपको कॉपी पे समझा देती हूँ। ये देखिए हमारे पास तीस डबल क्रोशिया हैं तो हम पाँच फ्रंट के लिए बनाएंगे, पाँच डबल क्रोशिया हमारे फ्रंट में बनेंगे और पाँच हम चैन स्किप करेंगे बाजू के लिए, ठीक है। और दस डबल क्रोशिया हमारे बैक साइड में बनेंगे, पाँच डबल क्रोशिया हम फिर से स्किप करेंगे चैन को, बाजू के लिए होल निकल जाएगा और पाँच फिर से हम फ्रंट में बनाएंगे। इन सबको हम प्लस करेंगे तो टोटल हमारे पास थर्टी स्टिच बनेगी, ठीक है। पाँच पाँच इन सबको हम प्लस कर देंगे तो थर्टी डबल क्रोशिया बनेंगे। तो हमें देखिए जितने हम फ्रंट में बनाएंगे इस साइड पे और इस साइड पे, इन दोनों को प्लस करके जो भी आएगा उतना ही बैक साइड में हमारे डबल क्रोशिया बनेंगे। और जितनी बाजू के लिए हम यहाँ पे स्किप करेंगे चैन, उतनी हम दूसरी बाजू के लिए भी स्किप करेंगे। ऐसा नहीं है यहाँ पे हम छः चैन स्किप कर रहे हैं, इधर पाँच चैन स्किप कर रहे हैं, नहीं, दोनों साइड हमारी बराबर होनी चाहिए, तभी चोली की फिनिशिंग अच्छी आएगी। चलिए मैं आपको बना के दिखाती हूँ, तब आपको देखिए अच्छे से आ जाएगा। ये देखिए पांच डबल क्रोशिया हम फ्रंट के लिए बनाएंगे तो थ्री चैन लेने हैं, वन टू थ्री, ये हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया। अब दूसरी चैन के अंदर से एक बार बना देंगे, तीसरी चैन के अंदर से एक बार बनाएंगे, चौथी चैन के अंदर से एक बार बनाएंगे और पांचवी चैन के अंदर से एक बार बनाएंगे। ये हमारे पांच डबल क्रोशिया हो गए, ठीक है, पांच चैन के अंदर से। अब हमें बाजू के लिए होल निकालना है तो हमें पांच चैन स्किप करनी है, ठीक है। हुक पे बल ले लेंगे पहले, फिर हमें काउंट करना है, पांच चैन काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच, स्किप करेंगे और सीधा छठी चैन में हुक डाल के डबल क्रोशिया बना देंगे। ये देखिए बाजू का होल निकल आएगा ये। अब बैक साइड में हमें दस डबल क्रोशिया बनाने हैं, तो एक हमारा ये बन चुका है जो हमने ज्वाइन करा था, एक हमारा ये बन चुका है, ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। ये हमारे दस डबल क्रोशिया हो गए बैक साइड के लिए, ठीक है। अब देखिए दूसरी बाजू के लिए भी हमें पांच चैन स्किप करनी है, तो पहले हुक पे हम लूप ले लेंगे। देखिए एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चैन स्किप करेंगे और छठी चैन में हुक को डाल के डबल क्रोशिया बना देंगे। देखिए दूसरी बाजू निकल आई। अब यहाँ पे भी हमें पांच डबल क्रोशिया बनाने, एक हमारा ये बन चुका है, ठीक है। ये देखिए धागा हम ज्वाइन कर लेंगे यहाँ पे। दो हो गए, तीन हो गए, चार। अब जो हमारी पांचवी चैन है वहाँ से भी एक बार बना देंगे। ये देखिए इस तरह से चोली का लुक आ जाएगा। देखिए पांच हमारे इस साइड पर फ्रंट पे आए और पांच हमारे इस साइड पे फ्रंट पे आए, ठीक है। और ये बैक साइड में हमारे दस डबल क्रोशिया बने हैं और बाजू के लिए हमने पांच चैन स्किप करी थी, तो ये चोली का लुक आ गया है। अब इसको साइड में रख देते हैं। अब देखिए अपना दूसरा धागा लेंगे, लूप बना देंगे। यहाँ पे हमें चैन बनानी है, ट्वेंटी थ्री चैन लेंगे, one two three four five. इसी तरह से हम तेईस चैन बना लेंगे। तेईस चैन बना दी हमने। अब यहाँ पे हम थंब रख लेंगे, थ्री चैन और लेंगे, वन टू थ्री। इस वाली थ्री चैन को स्किप कर देंगे। जहाँ पे हमने थंब रखा हुआ है ट्वेंटी थ्री चैन पे, वहाँ पे हुक को डालना है और डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये हमारा एक डबल क्रोशिया बन गया और जो हमने तीन चैन ली थी उसको एक डबल क्रोशिया काउंट करना है, तो दो हो गए। और सभी चैन के अंदर से हमें एक एक डबल क्रोशिया बनाना है।
तो ये हमारे ट्वेंटी फोर डबल क्रोशिया बनेंगे, क्योंकि ट्वेंटी थ्री हमने चैन ली थी और तीन चैन जो एक्स्ट्रा ली थी उसको भी एक डबल क्रोशिया काउंट करना है। तो ये हमारे चौबीस डबल क्रोशिया बन के तैयार हो जाएंगे फर्स्ट रो में। चलिए हम बना के कंप्लीट करेंगे। फर्स्ट रो कंप्लीट हो गया है, ये हमारे चौबीस डबल क्रोशिया बन गए। थ्री चैन लेनी है, ये हमारा एक डबल क्रोशिया काउंट होगा और चौबीस के ऊपर हमें चौबीस ही डबल क्रोशिया बनाने हैं। सभी चैन के अंदर से एक एक डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए इसके नीचे जो चैन है उसको हम छोड़ देंगे क्योंकि वो पहली चैन है हमारी। अब हमें दूसरी चैन के अंदर से वर्क करना है। ये देखिए दो हो गए। इसी तरह से सभी चैन के अंदर से एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। सेकंड रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए थर्ड रो में हमें लेग निकालना है। किस तरह से निकालेंगे, हमारे पास ये चौबीस डबल क्रोशिया है तो बारह पे हम पहले बारह डबल क्रोशिया पे एक लेग बनाएंगे, फिर दूसरे साइड का लेग बारह डबल क्रोशिया पे बनाएंगे। देखिए थ्री चैन ले लेंगे तो हमारा एक डबल क्रोशिया काउंट होगा। दूसरे चैन के अंदर से एक बार बनाएंगे और इसी तरह से हमें बारह चैन के अंदर से बारह डबल क्रोशिया बनाने हैं। देखिए बारह डबल क्रोशिया बना दिए हमने बारह चैन के अंदर से। अब हमारे पास यहाँ पे बारह चैन बची है, उसको हम बाद में बनाएंगे। जब हम दूसरा लेग बनाएंगे तो इधर की तरफ से ही बनाएंगे, ठीक है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, थ्री चैन लेके वर्क को पलट लेना है, ठीक है, इस तरह से। और बारह के ऊपर बारह डबल क्रोशिया बना देंगे फिर से। चलिए हम इतना बना के कंप्लीट करेंगे। देखिए सेकंड रो कंप्लीट हो गया है लेग का। अब यहाँ पे एक चैन लेके धागा कट करेंगे। ये देखिए ये हमारी सीधी साइड है और ये हमारी उल्टी साइड है, ठीक है। अब हमें यहाँ से धागा ज्वाइन करना है क्योंकि हम जब बना रहे थे इधर से तो हमने यहाँ आगे ना बना के टर्न कर लिया था, तो इसलिए यहाँ से धागा ज्वाइन करेंगे। हमारा लूप बना देंगे और देखिए जो हमारी बारहवा डबल क्रोशिया बना है उसकी चैन में ही हम पहले धागा ज्वाइन कर देंगे। यहीं से धागा ज्वाइन करना है, अगर यहाँ से नहीं करेंगे तो फिर हमें यहाँ पे देखिए सुई धागे से सिलना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा सा गैप आ जाता है। तो हम यहाँ से धागा ज्वाइन करेंगे और आगे वाले डबल क्रोशिया में जो आगे वाले का आगे वाला जो डबल क्रोशिया है यहाँ पे हमें पहले देखिए इस तरह से स्लिप चैन करनी है और फिर थ्री चैन लेनी है, वन टू थ्री। ये हमारा डबल क्रोशिया बन गया। ये दो हो गए। तो बारह के ऊपर हमें बारह डबल क्रोशिया बनाने हैं। इस वाले धागे को हम दबाते हुए चलेंगे, ठीक है। बारह डबल क्रोशिया बना लेंगे, फिर यहाँ आके टर्न कर लेंगे वर्क, फिर एक रो और बना लेंगे।
अब देखिए इसको हम सिलाई करेंगे और हमने यहाँ पे देखिए एक डोरी बना दी है। जितना ये है जो हमने यहाँ पे चौबीस डबल क्रोशिया बनाए, इस तरह से डोरी को रखेंगे और इससे लंबी होनी चाहिए डोरी हमारी, क्योंकि जब हम बांधेंगे तो ये इस तरह से तो थोड़ी हमें नोट भी बांधनी पड़ेगी, तो, तो डोरी हमेशा इससे लंबी होनी चाहिए इस वाले पार्ट से, ठीक है। जैसे कि हमने यहाँ पे बना दिए, आप इस तरह से नाप सकते हैं। चलिए अब सिलाई कर लेंगे। ये हमारी उल्टी साइड है और ये हमारी सीधी साइड है। तो हम उल्टी साइड को देखिए इस तरह से रखेंगे और एक रो ऊपर वाली नहीं सिलेंगे, उसके नीचे वाली रो से हम सिलना शुरू करेंगे, क्योंकि ऊपर की तरफ हम डोरी लगाएंगे। देखिए एक रो हम छोड़ देंगे ऊपर से। आप चाहो तो सिल भी सकते हैं, वरना आप डोरी से वो कवर हो जाएगी। यहाँ पे हम सिलाई कर देंगे। देखिए अब नीचे लेग का पोर्शन आ गया इतना सिलने के बाद। अब एक बार पहले एक लेग को सिलेंगे, फिर दूसरा लेग सिल देंगे। ये देखिए इतना आ गया। अब यहाँ से हम देखिए एक लेग पहले हम सिल देंगे, अच्छे से पक्का कर लेंगे। देखिए और इसी तरह से ये वाला लेग भी हम सिल के फिर आपको दिखाते हैं। देखिए हमने सिलाई कर दिया। अब इसको पलट लेंगे, सीधी साइड कर देंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से लुक आएगा इसका। यहाँ पे हम बाद में डोरी डाल देंगे। डोरी डालने से पहले हमें देखिए ये तनी बनानी है, स्ट्रैप बनानी है। किस तरह से बनाएंगे देखिए। देखिए आप डबल क्रोशे काउंट कर सकते हैं यहाँ से, जो हमारा ये खुला पोर्शन है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ या नौवीं चैन में धागा ज्वाइन कर देंगे। आठवीं या नौवीं चैन से धागा ज्वाइन कर सकते हैं। ये देखिए एक लेग के ऊपर आना चाहिए और दूसरा भी दूसरे लेग के ऊपर आना चाहिए, इस तरह से। बस आपको ध्यान देना है। स्लिप चैन से धागा ज्वाइन करेंगे।
और यहाँ पे हमें देखिए वन टू थ्री फोर, यहाँ पे हम बीस चैन बना लेंगे। ट्वेंटी चैन बना ली हमने। अब पहली चैन स्किप करेंगे, दूसरी चैन में हमें सिंगल क्रोशिया बनाना है। दो लूप पे दो में से एक करेंगे। जब भी हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे तो हुक पे बल नहीं लेते, सिर्फ चैन के अंदर हुक डालना होता है। धागा पिक करके लाएंगे और दो लूप पे दो में से एक कर देंगे। इस तरह से हमें सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। ये बिल्कुल पतली वाली स्ट्रैप बनेगी, चौड़ी नहीं बनाएंगे क्योंकि जीरो नंबर Laddu Gopal जी के लिए है। तो सभी चैन के अंदर से हमें एक एक सिंगल क्रोशिया बनाना है। चलिए बना के हम कंप्लीट करेंगे यहाँ तक। देखिए हमने ये बना दिया है। अब नीचे आके इसे ज्वाइन कर देंगे। जहाँ से हमने ये धागा ज्वाइन करा वहाँ नहीं करना, उससे अगली वाली चैन में ज्वाइन करना है। स्लिप चैन से धागा ज्वाइन करेंगे और एक चैन लेके धागा कट करना है। और देखिए आपको अगर ये स्ट्रैप छोटी या बड़ी लगती है तो आप दो तीन चैन कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। और इस तरह से ये, ये देखिए पीछे की तरफ आ जाएगी। आप यहाँ पे चिट चैट बटन लगा सकते हैं या डोरी से भी आप ये कवर कर सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे देखिए यहाँ पे चिट चैट बटन नहीं लगाया, डोरी बांध दी जिससे ये दब गई है स्ट्रैप पीछे की साइड। इस तरह से लुक आएगा ये। और इसी तरह से एक स्ट्रैप हम इधर की साइड बना लेंगे। धागा कट करेंगे पहले। देखिए एक स्टेप बन गया। अब बीच में हमें पांच डबल क्रोशिया का गैप देना, पाँच से छः डबल क्रोशिया का गैप दे देंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच, यहाँ से धागा ज्वाइन कर देंगे। नेक्स्ट लूप बना देंगे पहले और स्लिप चैन से धागा ज्वाइन कर देंगे। देखिए और इसी तरह से हमें ट्वेंटी चैन बनानी है और सभी चैन के अंदर से सिंगल क्रोशिया बनाना है। चलिए हम एक ये बना के कंप्लीट करेंगे एक और स्टेप। देखिए हमने यहाँ पे डोरी भी लगा दी है और यहाँ पे आप बाद में चिट बटन वगैरह लगा सकते हैं। और इस तरह से Laddu Gopal जी को पहनाएंगे। ये आगे की साइड रहेगी और जो ये खुला हिस्सा है ये देखिए इस तरह से यहाँ पे हम चोली को लगा के और जो हमने स्टेप बनाया है उसको हम देखिए इस तरह से पीछे की तरफ ले जाएंगे और यहाँ पे हम ले जाके आप चिट चैट बटन भी लगा सकते हैं फ्रेंड्स, और इस तरह से डोरी से भी दबा सकते हैं।
बार बार बंद ओपन करने की दिक्कत नहीं है, सिर्फ यहाँ पे एक डोरी से नोट लगा लीजिए। ये देखिए, और आप यहाँ पे एक एक बटन लगा सकते हैं जैसे कि हमने यहाँ पे लगाया हुआ है, जिससे ये और भी सुंदर लगेगा। अब मैं आपको एक बो बनाना बता देती हूँ छोटा सा। देखिए मैजिक सर्कल बनाएंगे इस तरह से, मैजिक रिंग बनाया, थ्री चैन लेंगे, वन टू थ्री, ये हमारा एक डबल क्रोशिया बन गया है। सेम जगह पे देखिए एक और बनाएंगे, दो हो गए। फिर थ्री चैन लेनी है और नीचे रिंग में स्लिप चैन से ज्वाइन करना है। ठीक है, ये हमारे तीन डबल क्रोशिया हो गए। दो हमने डबल क्रोशिया बनाए, फिर तीन चैन लेके स्लिप चैन से ज्वाइन करा है, फिर थ्री चैन, ये हमारा एक डबल क्रोशिया बन गया। फिर ये दो हो गए, फिर से थ्री चैन लेंगे और स्लिप चैन से नीचे ज्वाइन कर देंगे रिंग में ही, और एक चैन लेके धागा के थोड़ा सा लंबा कट करेंगे। अगर आपको इससे भी छोटा बो बनाना है तो आप हाफ डबल क्रोशिया से भी बना सकते हैं। अब ये धागा खींच के सर्कल बंद कर देंगे। ये देखिए बंद हो गया, अच्छे से बंद कर देंगे। ये देखिए बो की शेप बन गई। अब एक बार हम ये धागा इसके ऊपर इस तरह से ले जाएंगे और पीछे की तरफ ले जाके नोट लगा देंगे। अगर ये आपको लगे कि थोड़ा सा बड़ा हो रहा है तो आप हाफ डबल क्रोशिया से भी बना सकते हैं। अच्छे से नोट लगा देंगे। आप चाहो तो देखिए थोड़ा सा धागा रख भी सकते हैं इस तरह से, इतना धागा रख सकते हैं या आप पूरा कट कर सकते हैं। और एक छोटा सा मोती लगा सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे आप पेस्ट कर सकते हैं। देखिए हमारी ड्रेस बनके तैयार हो गई है। हमने यहाँ पे मोती वगैरह लगा दिए है, यहाँ पे हमने बो पेस्ट कर दिया है, जिससे ये ड्रेस और भी प्यारी लग रही है। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करेगा और जिनके घर पे भी Laddu Gopal जी उनके संग ये वीडियो शेयर करेगा ताकि वो लोग भी अपने Laddu Gopal जी के लिए ये ड्रेस बना के उनको पहना सकें। और फ्रेंड्स अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा और हमें सपोर्ट करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।